तो हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पे। और आज के वीडियो पे हम लोग बात करेंगे फिजिकल फार्मास्यूटिक्स के एक इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में, जिसका नाम है Colloidal dispersions. तो सबसे पहले आप बताओ कि कोलॉइड्स होता क्या है। तो कोलाइड क्या होता है कि सपोज़ यहाँ पर एक पानी है, ठीक है, पानी है या फिर कोई भी सॉल्यूशन है, आपने फाइव क्लास में भी पढ़ा होगा। तो कोलाइड्स में क्या होता है, ये एक सॉल्यूशन लिया हमने, इसके अंदर क्या होता है, छोटे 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 पार्टिकल्स मौजूद होते हैं, ओके। तो ये पार्टिकल्स के थ्रू अगर कोई बीम ऑफ लाइट आता है तो वो लाइट क्या हो जाता है, डिफ्रैक्शन हो जाता है उस लाइट का, है ना। तो कोलाइड्स उसी को कहते हैं, एक सॉल्यूशन को कहते हैं। तो फिर आज हम इसी के बारे में बिल्कुल डिटेल में जानेंगे कि हम क्या कर सकते हैं इसमें, ओके। तो सबसे पहला इसका टॉपिक है, जो दो दो नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बन सकते हैं। तो उसमें पहला क्वेश्चन आता है क्या, Colloidal dispersion का, कि Colloidal dispersion को आप डिफाइन करो। तो Colloidal dispersion क्या है, हेट्रोजीनस सिस्टम है। हेट्रोजीनस सिस्टम मतलब उसके अंदर अलग अलग तरह के पार्टिकल्स होंगे। होमोजीनियस मतलब क्या होता है कि सारे पार्टिकल्स एक जैसे हैं, है ना। और हेट्रोजीनस में क्या है, पार्टिकल्स अलग अलग तरह के पार्टिकल्स एक साथ मिक्स है, तो ये हेट्रोजीनस सिस्टम है, ठीक है। उसमें क्या होता है, एक डिस्पर्स्ड फेज होता है और दूसरा क्या होता है, डिस्पर्सन मीडियम होता है। तो अब समझते हैं कि डिस्पर्स्ड फेज और डिस्पर्सन मीडियम क्या होता है। तो जैसे थोड़ा सा इसमें इरेज करेंगे, यहाँ पर है हमारा एक सॉल्यूशन, ये हुआ अपना एक सॉल्यूशन, किसमें हमने लिया, बीकर में, ठीक है। उसमें ले लिया क्या, पानी, ठीक है। पानी में हम लोग क्या ऐड कर रहे हैं, शुगर, चीनी ऐड कर रहे हैं। तो चीनी जो है वो हुआ क्या अपना डिस्पर्स्ड फेज, एंड जिसमें घुल रहा है हमारा डिस्पर्स्ड फेज उसको हम बोलते हैं डिस्पर्स्ड मीडियम, ठीक है। कि मतलब जो हमारा सॉल्यूट सब्सटेंसेस को अपने अंदर सॉल्युबलाइज करेगा उसको हम बोलते हैं डिस्पर्सन मीडियम, और जो घुलता है चीनी वो हो गया अपना डिस्पर्स्ड फेज। तो Colloidal dispersion में पार्टिकल का साइज क्या होता है, एक नैनोमीटर से लेकर के एक माइक्रोमीटर तक हो सकता है। नैनोमीटर में क्या होता है, कितना होता है, टेन टू पावर, नैनोमीटर में होता है ten to power minus nine से लेकर के ten to power minus six तक का हमारा जो रेंज रहता है उस पर हमारा Particle size वेरी करता है, ठीक है। तो दो नंबर का क्वेश्चन क्या बन सकता है कि डिफाइन Colloidal dispersion. तो ये क्या एक हेट्रोजीनस सिस्टम है जिसमें क्या होता है, एक डिस्पर्स्ड फेज होता है और एक डिस्पर्सन मीडियम होता है, जिसमें पार्टिकल का जो साइज है वो वेरी करता है कहाँ से कहाँ तक, एक नैनोमीटर से एक माइक्रोमीटर तक। अगला है कि अपना मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन। तो बस मॉलिक्यूलर मतलब क्या होता है, बिल्कुल छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड होता है तो उसमें छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स, एक कार्बन है, दो मॉलिक्यूल किसका है, ऑक्सीजन का है। तो मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन में क्या होता है कि पार्टिकल का जो साइज़ होता है वो एक नैनोमीटर से भी क्या होता है, कम होता है। और Colloidal dispersion में कितना, एक नैनोमीटर से लेकर के एक माइक्रोमीटर तक, है ना। तो Colloidal dispersion हो गया अपना। अगला है क्या अपना, इसमें वही है, एक नैनोमीटर से ज़ीरो पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर तक हो सकता है। सेम चीज़ दो बार रिपीट किया यहाँ पर। अगला है क्या अपना कोर्स डिस्पर्सन। तो कोर्स से आप लोग क्या समझते हो, जो बड़े बड़े मॉलिक्यूल्स होते हैं, है ना। कोर्स पाउडर्स के बारे में आपने पढ़ा था कि कोर्स पाउडर्स क्या होते हैं, जो बड़े साइज़ के पाउडर होते हैं छोटे छोटे होके, ठीक है। तो फिर उसमें क्या होता है, Particle size zero point five micrometre से क्या होता है, बड़ा होता है। तो यहाँ पर बस यही तीन डिफरेंस है। कोलाइडल डिस्पर्स में क्या, एक नैनोमीटर से एक माइक्रोमीटर, मॉलिक्यूलर में एक नैनोमीटर से छोटा, और यही बात करें कोर्स में तो 0.5 से बड़ा। अब यहाँ पर आता है दो टर्म जो कि आपको डिफरेंस पूछा जा सकता है दो मार्क्स में, कि differentiate between lyophilic colloid and lyophobic colloid. Okay, तो लायोफिलिक फोबिक, फिलिक का मतलब क्या होता है, लव, फोबिक का मतलब डर, है ना। तो उसी से आप समझ लो कि जिसमें जो डिस्पर्स्ड फेज होगा वो क्या होगा, प्यार करेगा किससे, डिस्पर्सन मीडियम से, तो वो होता है अपना क्या, लायोफिलिक कोलाइड। और लायोफोबिक मतलब क्या, वो उसको प्यार व्यार नहीं है कुछ, है ना, लिटिल थोड़ा सा रह करेगा प्यार या फिर बिल्कुल भी नहीं करेगा, कोई भी एफिनिटी नहीं दिखाएगा किसके लिए, डिस्पर्सन मीडियम के लिए। तो वैसे कोलाइड को हम बोलते हैं लायोफोबिक कोलाइड। इजी है। लायोफिलिक में क्या होगा, लव, एफिनिटी दिखाएगा किसके लिए, डिस्पर्सन मीडियम के लिए, कोलाइड मतलब पार्टिकल्स। ओके, तो ये सब पेप्टाइजेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। सीएमसी, क्रिटिकल मिसेल कॉन्सेंट्रेशन, ये आप एसोसिएशन में पढ़ोगे, ये भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगला है क्या अपना टिंडल इफेक्ट। ये वैसे एग्जाम में पूछा तो नहीं जाता, बट फिर भी आप सुन लो कि जब एक बीम ऑफ लाइट को, ये है अपना क्या, कोलाइड सॉल्यूशन है, ओके, इसके अंदर क्या है, सॉल्यूशन है, गंदी सी ड्राइंग है मेरी। यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक बीम ऑफ लाइट जब पास करता है तो जो लाइट है वो क्या हो जाएगा, इल्यूमिनेट हो जाएगा, मतलब बिखर जाएगा। ओके, इसी को हम बोलते हैं क्या, टिंडल इफेक्ट। या फिर टिंडल इफेक्ट आपने कभी घने जंगल में जाओगे आप तो फिर जहाँ पर ढेर सारे क्या होते हैं, पेड़ होते हैं, तो फिर उससे भी हो पास हो हो के क्या होता है, उनके पत्तों से पास होकर के लाइट नीचे आती है, तो फिर बिल्कुल डिस्पर्स होकर के दिखती है, ठीक है। तो फिर यही होता है अपना क्या, टिंडल इफेक्ट। ये ब्राउनियन मूवमेंट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछा जा सकता है कि डिफाइन ब्राउनियन मूवमेंट। तो ब्राउनियन मूवमेंट में क्या होता है कि बार बार क्या होता है, जिग जैग कोलिजन होता है। जैसे ये पार्टिकल है, ढेर सारे पार्टिकल्स हैं, उसमें क्या होता है, आपस में वो पार्टिकल क्या होते हैं, टकराते रहते हैं, है ना। जो हमारे प्रेजेंट होते हैं कहाँ पर, डिस्पर्सन मीडियम के अंदर जो मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है वो क्या करते हैं, आपस में ऐसे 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 टकराते रहते हैं, ठीक है। जिग जैग मूवमेंट होता है इनमें, है ना, जिसको हम लोग ब्राउनियन मूवमेंट भी कहते हैं। और ब्राउनियन मूवमेंट आप लोग बहुत अच्छे से ऑब्जर्व किए होंगे सब लोगों ने कि जैसे यहाँ पर है हमारा सूरज देवता, ब्लू कलर के तो नहीं होते वो, बट चलो कलर चेंज ही कर लेते हैं। सूरज देवता से आता है क्या, लाइट, धूप आती है। आपके घरों में क्या होते हैं, डस्ट पार्टिकल्स मौजूद होते हैं सबके, हवा में भी मौजूद होते हैं। तो फिर जब देखोगे आप कि जो सूरज की लाइट पड़ती है तो वहाँ पर क्या होते हैं, ये सारे पार्टिकल्स छोटे-छोटे विजिबल हो जाते हैं, है ना। जब आप बंद कमरे में आप देखोगे कि ऊपर से लाइट आ रही है तो फिर आप देखोगे कि क्या पार्टिकल जिग जैग मूवमेंट आराम से करते रहते हैं हवा में मौजूद जो पार्टिकल्स होते हैं। इसको भी हम ब्राउनियन मूवमेंट के अंदर देख सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ओके। तो फिर आइए आगे शुरू करते हैं। तो सेडिमेंटेशन पोटेंशियल क्या होता है वो तो आपको पता ही है। सेडिमेंटेशन मतलब जो हमारा पार्टिकल्स है वो ग्रेविटी की मदद से क्या होता है, सेडिमेंट होने लगता है। कुछ टाइम के लिए छोड़ दोगे, जैसे कि आप पानी में सैंड डाल दो, बालू डाल दो, ऊपर में क्या होगा, पहले डिस्पर्स में रहेगा, फिर उसके बाद क्या होगा, कुछ टाइम के बाद जैसे एक घंटे बाद क्या हो जाएगा, वो नीचे सेटल डाउन हो जाएगा, है ना। तो ये सेडिमेंटेशन पोटेंशियल है, ओके, पोटेंशियल डिफरेंस। अब ये देखो, ये यहाँ पर आया क्या है, एक टेबल। तो टेबल में क्या है कि जब हमारा डिस्पर्स्ड मीडियम, डिस्पर्स मीडियम वही, जैसे ये देखो, ये जो मीडियम सॉल्यूट पार्टिकल्स जो घुल रहे हैं कहाँ पर, Colloidal dispersion में, डिस्पर्स्ड फेज ये रहा, ठीक है। अगर डिस्पर्सन मीडियम जो है हमारा वो लिक्विड रहेगा और जो घुलने वाला पार्टिकल है, जो डिस्पर्स्ड फेज वाला है, वो क्या रहेगा, अगर फोम रहेगा तो फिर वो क्या बना सकता है हमारा, सोप, बियर, लेमनेड, मतलब लिक्विड। फॉर एग्जांपल शैम्पू देख लो, एग्जांपल इसका है, ओके। अगर सॉलिड फॉर्म में रहेगा मीडियम और डिस्पर्सन भी क्या रहेगा, सॉलिड फोम रहेगा, तो फिर वो प्यूमिस स्टोन बनाएगा। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिक्विड वाला है, गैस वाला है एंड लिक्विड इमल्शंस। लिक्विड रहेगा और डिस्पर्स मीडियम क्या रहेगा हमारा, लिक्विड रहेगा। और अगर डिस्पर्सन फेज हमारा इमल्शन रहेगा तो फिर वो मिल्क कह सकते हैं, जहाँ पर डिस्पर्स में जैसे देखो दूध में क्या जम जाती है, ऊपर में क्रीम जम जाती है, है ना, तो फिर वही इमल्शन हो गया ना एक तरह से यहाँ पर, तो फिर उससे हमारा होता है। फिर सॉलिड जेल रहेगा तो फिर वो butter cheese, okay, gas aerosol बना लेगा, डस्ट।
लिक्विड सॉल्यूशन रहेगा तो फिर पिंक। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको टेबल थोड़ा सा याद रहना चाहिए तीन चार का कि लिक्विड में फोम ऐड करेंगे तो सोप बन जाएगा, गैस एरोसॉल तो फॉग या डस्ट, ठीक है। आगे बढ़ते जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो पाँच नंबर में बहुत इंपॉर्टेंट है एंड आपको एग्जाम में बेसिकली पूछा जाता है कि sizes and shapes of colloidal particles, ठीक है। हमें पता चल गया कि हमारा जो सॉल्यूशन है उसमें छोटे छोटे कोलाइडल पार्टिकल्स है। अब बताओ उसका साइज़ क्या होगा, किस किस साइज़ रेंज का होगा, माइक्रोमीटर में होगा या नैनोमीटर में होगा, है ना, या फिर उसका शेप कैसा होगा, ग्राउंड होगा, रेक्टेंगल होगा, स्क्वायर होगा, ठीक है। तो फिर ये है हमारा क्या Particle size में हम लोग यही जानेंगे कि इसमें हम लोग तीन मेथड है। पहला मेथड क्या है अपना, मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन, दूसरा मेथड है Colloidal dispersion, तीसरा मेथड है कोर्स डिस्पर्सन। तो मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन में आप नाम से ही जान रहे हो, मॉलिक्यूल्स में क्या बड़े छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे, है ना। तो Particle size से क्या होगा उसका, पहला पॉइंट लिखेंगे हम लोग लेस देन वन नैनोमीटर, ठीक है। मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन में बड़े छोटे छोटे साइज़ के पार्टिकल्स मौजूद होंगे हमारे डिस्पर्सन मीडियम में। ये इनविजिबल होते हैं किसमें, लाइट माइक्रोस्कोप से भी, इसमें जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप है जो सबसे पावरफुल माइक्रोस्कोप है उससे भी ये नहीं देखे जा सकते हैं, इतने ज़्यादा छोटे होते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट ये हो जाएगा अपना। तीसरा पॉइंट क्या होगा कि ये अल्ट्रा फिल्टर को भी पास कर जाएंगे और सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन सबको ये क्या कर जाएंगे, पास कर जाएंगे। यही होता है हमारा मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन के सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन से क्या होता है कि जो बड़े बड़े साइज़ के पार्टिकल होते हैं वो पास नहीं कर पाते हैं, और ये तो बड़ा ही छोटा साइज़ का है, है ना। तो फिर कितने छोटे साइज़ का है, वन नैनोमीटर से भी कम का है, तो फिर ये आसानी से पास कर जाएगा। अगला है क्या अपना Colloidal dispersion. तो Colloidal dispersion में क्या होता है कि जो पार्टिकल का साइज़ होता है ये वैरी करता है किससे, एक नैनोमीटर से 0.5 माइक्रोमीटर तक, ठीक है। आपको बस ये डेटा याद रखना है। मॉलिक्यूलर में क्या होता है, एक नैनोमीटर से छोटे, कोलाइडल में क्या होता है बस उसके बाद वाला एक से पाँच, कोर्स में क्या होगा पाँच से ज़्यादा, ठीक है, ईजी है। Colloidal dispersion में क्या होता है, एक नैनोमीटर से 0.5 माइक्रोमीटर तक के पार्टिकल्स को हम लोग कवर करते हैं किसमें, Colloidal dispersion में। इसको हम लोग अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, ओके। और ये फिल्टर पेपर को बड़े आसानी से पास कर जाते हैं। फिल्टर पेपर वही जो आपने लैबोरेटरी में यूज़ किया होगा, ऐसे कोन की तरह हम बना लेते हैं और फिर उससे क्या होता है ऊपर से सॉल्यूशन डालते हैं और नीचे से धीरे धीरे ड्रॉप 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 निकलते रहता है। फिल्टर पेपर से आसानी से पास कर जाते हैं, लेकिन सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से पास नहीं कर पाते हैं, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से पास नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और ये बड़े स्लोली स्लोली डिफ्यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें Particle size थोड़ा सा बढ़ गया है, है ना। जैसे कि क्या है इसका एग्जाम्पल, चीज़, बटर या फिर नेचुरल एंड सिंथेटिक पॉलीमर्स, ठीक है, ये सब होते हैं हमारे क्या Colloidal dispersion में। शेविंग क्रीम तो सबने यूज़ करी होगी, अगर आप लड़की हो तो आपने नहीं किया होगा, ओके।
या किया भी होगा, कोई ठीक नहीं है आजकल का ज़माना का। अगला है क्या अपना कोर्स डिस्पर्सन। तो कोर्स डिस्पर्सन में क्या होता है कि Particle size बहुत बड़े साइज़ के होंगे, है ना। तो 0.5 से बड़े Particle size हम लोग कोर्स डिस्पर्सन में पढ़ते हैं। ये हमें माइक्रोस्कोप, कोई भी माइक्रोस्कोप के अंदर आप इसको देख सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई बहुत बड़े पार्टिकल्स होते हैं, आप तो देख ही लोगे कोई माइक्रोस्कोप के अंदर, हाँ, बट नेकेड आई से आप लोग नहीं देख सकते हो। ये नॉर्मल फिल्टर पेपर को भी पार नहीं कर पाता, ये इतने बड़े बड़े साइज़ के पार्टिकल होते हैं, तो उससे क्या होगा, ये यहाँ पर जाम हो जाएगा ना, तो पार उसको भी नहीं कर पाता। ये तो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन को भी पार कर जा रहा था, और ये नॉर्मल फिल्टर पेपर और सेमी परमेबल मेम्ब्रेन सबको ये क्या कर जा रहा था, पास कर जा रहा था, मॉलिक्यूलर डिस्पर्सन, है ना। लास्ट में एक शॉर्ट ओवरव्यू ले लेंगे। और पार्टिकल शेप, बस वही क्या क्या शेप हो सकते हैं, स्फेयर शेप के हो सकते हैं, रॉड्स शेप के हो सकते हैं, एपिलॉइड्स फ्लेक्स के शेप में हो सकते हैं, लॉन्ग रॉड्स, ये आपको उतना इंपॉर्टेंट नहीं है पार्टिकल शेप, ठीक है। आपको बस ये क्या Particle size इंपॉर्टेंट है, और कौन-कौन से मेथड से हम लोग Particle size को डिटरमाइन करते हैं। तो पहला है क्या अपना मॉलिक्यूलर, कोलाइडल, कोर्स। मॉलिक्यूलर में क्या होता है, Particle size एक नैनोमीटर से 0.5 माइक्रोमीटर तक, ये इनविजिबल होता है किसमें, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में। अल्ट्रा फिल्टर और सेमी परमेबल मेम्ब्रेन दोनों को पास कर जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल इसका क्या, ऑर्डिनरी आयंस जैसे कि सोडियम, पोटेशियम आयंस हो जाए या फिर ग्लूकोज। ओके, Colloidal dispersion में क्या होता है, इसका Particle size एक नैनोमीटर से लेकर के 0.5, और फिर इसको हम लोग अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। ये फिल्टर पेपर को पास करता है बट सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन को नहीं करता है, और ये बड़ा स्लोली स्लोली डिफ्यूज़ करता है। एग्जाम्पल इसका चीज़ बटर। कोर्स डिस्पर्सन, बड़े साइज़ के पार्टिकल जैसे कि 0.5 माइक्रोमीटर से बड़े पार्टिकल, ये विजिबल होते हैं कहाँ पर, माइक्रोस्कोप में, और ये नॉर्मल फिल्टर पेपर को भी पास नहीं कर पाते हैं। ओके, और सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की तो बात ही अलग है, ठीक है, ये डिफ्यूज़ नहीं कर पाते। जैसे इसका एग्जाम्पल क्या है, पानी में आप लोग डाल दो क्या, सैंड, बालू, क्या हो जाएगा, फिल्टर पेपर को भी पार नहीं कर पाएगा, ठीक है। जैसे फार्मास्यूटिकल इमल्शन सस्पेंशन में भी इसी को यूज़ किया जाता है, कोर्स डिस्पर्सन। जैसे आप लोग देखोगे कि कभी एक दवा लेके आना सस्पेंशन टाइप का, जिसमें आपको क्या देगा, ऊपर से पाउडर देता है और साथ में एक पानी का बॉटल भी देता है, छोटा सा, सौ एम एल लगभग रहता होगा। उसको बोलता होगा कि इस पाउडर को इसमें डालो और फिर इसमें क्या करो, मिक्स करो, तो वो क्या होता था, सस्पेंशन होता था। हम नेकेड आई से भी उसको क्या देख सकते थे, कोर्स डिस्पर्सन को। ओके, पार्टिकल शेप भी हो गया अपना। अगला है क्या अपना क्लासिफिकेशन ऑफ कोलाइड्स। तो कोलाइड्स को हमने फर्स्ट में ही बात किया था, दो तरह के होते हैं, लायोफिलिक मतलब डिस्पर्सन मीडियम को एफिनिटी वाले, प्यार दिखाने वाले कोलाइड्स, और दूसरा क्या होता है लायोफोबिक, जो कोई भी एफिनिटी नहीं दिखाते हैं, मतलब बाइंडिंग उनकी बड़ी कम होती है, ठीक है। तो लायो मतलब क्या होता है, लिक्विड, डिस्पर्सन मीडियम, और फिलिक मतलब प्यार। अगर डिस्पर्सन फेज हमारा इंटरैक्ट करेगा किससे, डिस्पर्सन मीडियम से, मतलब जैसे चीनी पानी का घोल बना रहे हैं तो चीनी पानी के साथ क्या कर रहा है, इंटरैक्ट कर रहा है, तो फिर उसी कोलाइड को हम क्या बोलते हैं, लायोफिलिक कोलाइड, मतलब अच्छा अच्छा सा बॉन्ड बना लेगा। और अगर डिस्पर्सन मीडियम वाटर है तो उसको हम लोग हाइड्रोफिलिक कोलाइड भी कह सकते हैं, है ना। जैसे हाइड्रोफिलिक ने आपने पढ़ा होगा कि हाइड्रोफिलिक और एक पढ़ा होगा लिपोफिलिक। तो हाइड्रोफिलिक मतलब क्या कि वाटर लविंग, फिलिक लग गया तो, और लिपोफिलिक मतलब क्या है, लिपिड लविंग या लिपिड सॉल्युबल, ठीक है। तो फिर अगर पानी हो गया हमारा डिस्पर्सन मीडियम तो फिर वो हाइड्रोफिलिक कोलाइड भी हम उसको कह सकते हैं। और अगर नॉन एक्वस है तो हम उसको क्या कहेंगे, लिपोफिलिक, है ना। नॉन एक्वस मतलब पानी नहीं है, पानी के अलावा कुछ है तो उसको हम लोग लिपोफिलिक कोलाइड कहेंगे। ओके, अब आप लोग बात करते हैं फोबिक की, लाइपो लायोफोबिक कोलाइड्स। इसकी कोई भी क्या होती है, एफिनिटी नहीं दिखाता है, ये हेट करता है किसको, हमारे डिस्पर्सन मीडियम को, हमारे लिक्विड को। ओके, अगर डिस्पर्सन मीडियम में बहुत कम या फिर कोई भी प्यार नहीं होता है डिस्पर्सन मीडियम से इंटरैक्ट करने का, डिस्पर्सन फेज का, तो फिर उसको हम बोलते हैं लायोफोबिक कोलाइड। ये क्या होते हैं, थर्मोडाइनामिकली अनस्टेबल होते हैं, मतलब हीट वीट से ये बड़े अनस्टेबल होते हैं, इनको हीट वीट करो तो फिर खतरा है इनको। इसको स्टेबलाइजिंग एजेंट्स की ज़रूरत पड़ती है अगर उसको हम लोग को रखना है तो, ठीक है। इसमें बस इतना ही इंपॉर्टेंट है लायोफोबिक में। एंड नेक्स्ट अपना क्या है, तीसरा कोलाइड, एसोसिएशन कोलाइड। एसोसिएशन आप लोग नाम से ही समझ रहे होगे कि क्या हो रहा है, जुड़ रहा है, एसोसिएशन, एसोसिएट करना है ना, कि इसको हम लोग दूसरा नाम क्या है, एम्पीफिलिक कोलाइड, ठीक है। अगर ये बड़े लो कॉन्सेंट्रेशन में पाए जाएंगे, अगर ये कम कॉन्सेंट्रेशन में रहेंगे तो कल्ले कल्ले रहेंगे, मतलब अकेले अकेले रहेंगे सेपरेटली, ठीक है। पर जैसे ही इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएगा तो फिर ये क्या करेंगे, एग्रीगेट कर जाएंगे एक दूसरे के साथ में, है ना, एग्रीगेट कर जाएंगे, एग्रीगेट मतलब गुच्छा बना लेंगे, ठीक है। Over a narrow concentration range, मतलब छोटी सी जगह पे ही क्या कर लेंगे, गुच्छा बना करके क्या हो जाएंगे, एग्रीगेट हो जाएंगे। यही होता है अपना क्या, एसोसिएशन कोलाइड। इसका एग्जाम्पल क्या है, मिसेल्स। तो मिसेल्स आपने कहाँ सुना होगा, टेंथ क्लास में आपने पढ़ा होगा एक टॉपिक सोप एंड डिटर्जेंट। तो उसमें क्या होता था, मिसेल्स बनते थे, है ना, इस तरह के बनते थे मिसेल्स। तो यही है अपना क्या, एसोसिएशन कोलाइड। तो अगर इसका लो कॉन्सेंट्रेशन रहेगा तो फिर ये इंडिविजुअल पार्टिकल्स की तरह बिहेव करेंगे। अगर इसका कॉन्सेंट्रेशन हाई हो जाएगा तो फिर ये क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ एग्रीगेट कर जाएंगे।
एग्रीगेट कर जाएंगे, है ना। और फिर बिल्कुल एक छोटे से कॉन्सेंट्रेशन रेंज में ये लोग क्या करेंगे, एक दूसरे के साथ एग्रीगेट कर जाएंगे। तो यही था अपना क्या, एसोसिएशन। तो एसोसिएशन में दूसरा टॉपिक क्या आता है, CMC, critical micelle concentration. CMC का फुल फॉर्म बस आपको पूछा जा सकता है कि define the full form of, या फिर फुल फॉर्म बताओ सीएमसी का। तो सीएमसी का फुल फॉर्म क्या है, क्रिटिकल मिसेल कॉन्सेंट्रेशन, ओके। और ये जो टेबल है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है फाइव मार्क्स के हिसाब से, कि लायोफिलिक, लायोफोबिक और एसोसिएशन कोलाइड्स का कंपैरिजन है, ठीक है। तो बस शुरुआत में क्या बता देंगे, लविंग हेटिंग वाला कॉन्सेप्ट लगा देंगे कि लायोफिलिक क्या होते हैं, लिक्विड लविंग होते हैं। लायोफोबिक क्या होते हैं अपने, लायोफोबिक होते हैं, कलर चेंज, लायोफोबिक होते हैं लिक्विड हेटिंग, ओके, थोड़ा सा छोटा। और एसोसिएशन क्या होते हैं, ये एग्रीगेट्स बना लेते हैं, है ना, गुच्छा बना लेते हैं, गुच्छा सा, किसका, सरफेस एक्टिव एजेंट्स का। मतलब इसका दूसरा नाम सरफेस एक्टिव एजेंट्स का क्या होता है, सरफैक्टेंट्स, वही डिटर्जेंट्स हम लोग कह सकते हैं एसोसिएशन कोलाइड्स को। इनके जो सॉल्यूशन होते हैं लायोफिलिक के, बड़ा आसानी होता है क्योंकि सीधा आप डालो और फिर वो खुद ही प्यार है उनको, तो उन आपस में खुद ही गुच्ची गुच्ची कर लेंगे, ठीक है। तो फिर हमारा आसानी से ही इसका सॉल्यूशन बन जाता है। लायोफोबिक कोलाइड में क्या होता है कि यार इसके बीच में तो प्यार ही नहीं है, ज़बरदस्ती रह रहे हैं, इस रिश्ते को क्या नाम देंगे। तो फिर उनको अगर हमको सॉल्यूशन को आगे बढ़ाना होता है तो फिर उसमें क्या करते हैं, कुछ हम लोग मशीनरी का इस्तेमाल करते हैं, जैसे एजिटेटर, स्टीरर, मैकेनिकल स्टीरर होता है, मिक्स नहीं हो रहा तो फिर उसको स्टर करने के लिए हम लोग बाहर से कुछ फोर्स लगाते हैं या फिर बाहर से कुछ परफॉर्म करते हैं, ठीक है। और फिर ये बड़े आसानी से बन जाता है जब कॉन्सेंट्रेशन सीएमसी से ज़्यादा हो जाता है। सीएमसी क्या था अपना, क्रिटिकल मिसेल कॉन्सेंट्रेशन, यानी कॉन्सेंट्रेशन अगर सीएमसी से ज़्यादा होगा तो फिर ये क्या बना लेंगे, आपस में एग्रीगेट्स बना लेंगे। और लायोफिलिक सॉल्यूशंस क्या होते हैं हमारे, स्टेबल होते हैं, किसमें, इलेक्ट्रोलाइट्स के प्रेजेंस में, और लायोफोबिक अनस्टेबल होते हैं, ठीक है। और हाई कॉन्सेंट्रेशन पे भी क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। सीएमसी इसका क्या हो जाता है, घट जाता है अगर हम इलेक्ट्रोलाइट्स उसमें डाल दें, ठीक है। सीएमसी मतलब क्रिटिकल, फिर से नाम भूल गया आप, क्रिटिकल मिसेल कॉन्सेंट्रेशन कम जाता है अगर हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स का नाम हो जाए। ये आपको याद ही करना पड़ेगा, ठीक है। पांचों पॉइंट्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेगा, ठीक है। और इसका जो बॉन्ड होता है ये क्या होता है, हमारा रिवर्सिबल होता है, कि जैसे चीनी पानी है उसका घोल बन गया तो वापस से आप लोग चीनी और पानी को सेपरेट आउट भी कर सकते हो, है ना।
ठीक है। और ये जो लायोफिलिक सॉल्यू लायोफोबिक वाले हैं, इनका जो बॉन्ड बनता है अपना वो इरिवर्सिबल होता है। मतलब पहले तो ये खुद घुल नहीं रहे थे, अब जब घोल दिया तो ये छोड़ नहीं रहे हैं, मतलब इनका प्यार बहुत अजीब होता है, ठीक है। और एसोसिएशन का रिवर्सिबल, मतलब सीएमसी अगर कम जाएगा तो ये अपने आप से क्या हो जाएंगे, अलग अलग हो जाएंगे, मतलब कॉन्सेंट्रेशन सीएमसी को कह सकते हैं। कॉन्सेंट्रेशन अगर कम जाएगा तो फिर वो सेग्रीगेट हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, ठीक है। और क्या डिस्पर्स्ड फेस, ये हमारा क्या होता है, ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होता है कोलाइडल साइज का, और इसमें इनऑर्गेनिक, ठीक है। और फिर इसमें क्या होता है, ऑर्गेनिक डाल दो या फिर आयंस डाल लो, लेकिन कोलाइडल रेंज से कम होना चाहिए। ये सॉल्वेटेड होते हैं, लिटिल सॉल्वेटेड। ये क्या होते हैं, लायोफिलिक चार्ज कम होगा इसमें, क्यों? क्योंकि दोनों में प्यार है, दोनों आपस में लड़ झगड़ के क्या हो जाएंगे, आराम से न्यूट्रल हो जाएंगे, है ना। और फिर ये हाईली चार्ज होते हैं, मतलब ये इधर से ये इधर से दोनों कुश्ती चली हुई है। और फिर मिसल्स तो आपको पता ही है, सोप वाले जो होते हैं वो क्या होते हैं, चार्ज्ड होते हैं, ठीक है। तभी तो वो हमारा डर्ट डस्ट को अपने आप अट्रैक्ट कर लेता है, है ना। एंड फिर अगला है कि अपना Properties of colloids. तो क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होते हैं कोलाइड्स के, तो इसके टोटल चार पांच प्रॉपर्टीज़ है, चलिए शुरू कर ही देते हैं। तो टिंडल इफेक्ट है हमारा पहला प्रॉपर्टी, टिंडर नहीं टिंडल, ठीक है। तो टिंडल हमारा सबसे पहले किसने कब डिस्कवर किया गया था, 1869 में। बस ईयर याद रखना आप, जब एक बीम ऑफ लाइट को, एक बीम ऑफ लाइट को हम लोग पास कराए थे किससे, एक कोलाइडल सॉल्यूशन से, तो फिर हमारा लाइट जो है वो क्या हो जा रहा था, इल्यूमिनेट हो जा रहा था, मतलब और ज़्यादा चमक के बाहर आ रहा था। इसी फिनोमेनन को हम लोग क्या बोलते थे, टिंडल इफेक्ट, ठीक है। इतना इनफ है टिंडल इफेक्ट के बारे में जानना। और फिर लाइट जो है वो स्कैटर क्यों कर रहा था, क्योंकि वहाँ पर प्रेजेंस था किसका, छोटे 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 पार्टिकल्स थे मौजूद वहाँ पे, इसी वजह से वहाँ पर क्या हो रहा था, हमारा टिंडल इफेक्ट हो रहा था, मतलब लाइट आ रहा था, इनसे टकरा रहा था और डिस्पर्स हो रहा था, इल्यूमिनेट हो रहा था, ठीक है। बस टिंडल इफेक्ट के लिए इतना ही इनफ है, ठीक है। अगला है क्या अपना ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ का। ऑप्टिकल मतलब क्या होता है, सबसे पहले आप देख लो, जो प्रॉपर्टीज़ हम अपनी आंखों से देख सकते हैं, ठीक है, विजिबल, ठीक है, लाइट वाइट का कुछ इफेक्ट आएगा इसमें, ठीक है। अगला है क्या अपना इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बहुत यूजफुल है क्या देने के लिए, एक्चुअल पार्टिकल का शेप या उसका पिक्चर। कि जैसे हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर है अपना माइक्रोस्कोप, फिर मेरी गंदी सी ड्राइंग आ गई, ये पीछा नहीं छोड़ेगी आपका, ठीक है। तो ये जो माइक्रोस्कोप है इसके अंदर रख दो क्या हमारा पार्टिकल, ठीक है, सस्पेंशन जो भी है, सॉल्यूशन जो भी है। तो इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं। तो इससे हमें क्या मिल रहा था, उस पार्टिकल्स का पिक्चर मिल रहा था। तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से हम लोग उसका साइज, शेप, सब कुछ, स्ट्रक्चर, सब कुछ पता कर सकते हैं किसका, कोलाइडल पार्टिकल्स का, ठीक है। अल्ट्रा माइक्रोस्कोप, बस छोटा भाई है उसका, कि एक इंटेंस बीम ऑफ लाइट को हम लोग पास कराते हैं किससे, सॉल्यूशन से, और सामने क्या रखते हैं, एक डार्क बैकग्राउंड रखते हैं, ठीक है। ये तो लाइट हो गया, सामने क्या रखेंगे, एक डार्क बैकग्राउंड रखेंगे, ठीक है, डार्क ही समझ लेना आप इसको। तो जब एक बीम ऑफ लाइट को हम लोग पास करा रहे थे किससे, एक सॉल्यूशन से, सॉल्यूशन है अपना, तो फिर डार्क बैकग्राउंड में अगर हम उसको एकदम 90 डिग्री के एंगल से हम लोग पास करा रहे थे तो पार्टिकल्स वो हमें किस तरह से दिख रहा था, बिल्कुल ब्राइट ब्राइट स्पॉट्स की तरह हमें कहाँ दिख रहा था, उस बैकग्राउंड पे दिख रहा था, है ना। पार्टिकल्स हमें किस तरह से अब्जॉर्ब हो रहा था, ब्राइट स्पॉट्स की तरह हमें विजिबल हो रहा था उस डार्क बैकग्राउंड में। ओके, तो यही था हमारा अल्ट्रा माइक्रोस्कोप। अगला क्या अपना लाइट स्कैटरिंग, नाम से ही आप समझ रहे हो, लाइट क्या होगा, स्कैटर करेगा, बिखरेगा। इससे हम लोग क्या पता कर सकते हैं, उसका, उस पार्टिकल्स का शेप, साइज, ठीक है, बस। जब स्कैटरिंग को हम लोग टर्बिडिटी के टर्म में डिनोट करते हैं। टर्बिडिटी मतलब पता ही होगा कि जैसे हमारा जो सॉल्यूशन है उसके अंदर छोटे-छोटे क्या होते हैं, पार्टिकल्स होते हैं, तो फिर वो आपको दिखने में थोड़े से मतलब धुंधले दिखेंगे, तो इसी को क्या बोलते हैं, टर्बिडिटी बोलते हैं। ओके, क्यों दिखते हैं धुंधले, क्योंकि उसमें पार्टिकल्स होते हैं, वो लाइट इजीली पास आउट नहीं हो पाता है, इसी वजह से वो टर्बिड हो जाते हैं, ठीक है। जितना ज़्यादा पार्टिकल्स होगा उतना ज़्यादा क्या होगा, हमारा टर्बिडिटी होगा। ओके, तो यही था हमारा चार प्रॉपर्टीज़ कोलाइड्स का।